साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल HADA VETS CLUB में। गाय भैंस का दूध बढ़ाना चाहते हैं ना, तो ये वीडियो आप पूरी देख लीजिए। इस वीडियो में जो आपको तरीका बताऊंगा और आप क्या गलती करते हैं वो आपको बताऊंगा, तो आपका दिमाग चकरा जाएगा कि वास्तव में हम पहले ऐसा क्यों नहीं करते थे। यदि हम पहले से ऐसा करते तो हमारा पशु अब तक तो बहुत ज़्यादा दूध देने लग जाता, लेकिन हमारे दिमाग में यह फार्मूला पहले क्यों नहीं आया, हमारे दिमाग में पहले यह बातें क्यों नहीं आई कि हमें भैंस को क्या देना चाहिए, कब देना चाहिए, कितना देना चाहिए और कौन सी चीज़ नहीं देना चाहिए। यदि यह सब तरीका आपको पहले ही पता होता तो आज ये आप यहाँ पर ये वीडियो देखने नहीं आते। और आज जब ये वीडियो आप यहाँ पर देख लेंगे ना, तो आज के बाद दूसरी वीडियो आप देखना ही भूल जाएंगे। क्योंकि दोस्तों दूध बढ़ाने का ऐसा वीडियो शायद यूट्यूब पर पहली बार आ रहा है। ऐसा क्यों है? क्योंकि इसमें वो वैज्ञानिक तरीका ढूंढ कर लाया हूँ जिससे कि हंड्रेड परसेंट दूध बढ़ाने की गारंटी लेता है। यदि मैं जो बताऊंगा, यदि इन पद चिन्हों पर आप चलेंगे ना, तो हंड्रेड परसेंट आपके गाय भैंस को दूध जरूर इंक्रीज होगा। और वह भी आपको मार्केट से अब कुछ भी खरीदने की जरूरत नहीं है। यानी मार्केट से आपको न कैल्शियम लाना, नहीं लिवर टॉनिक लाना, कुछ भी लाने की जरूरत नहीं है मार्केट से। अब आपको, आप घर बैठे कुछ ऐसा करेंगे, कुछ ऐसा बदलाव होगा, कुछ ऐसे परिवर्तन आएंगे कि जिनके कारण आपकी गाय भैंस अपना दूध पाँच लीटर से छः लीटर और सात लीटर कैसे देगी, और हकीकत वो देगी। ज़्यादा दिन नहीं लगते इस फार्मूले में। बहुत शानदार फार्मूला और न नुकसान करता है, जीरो नुकसान, मार्केट का खर्चा जीरो आता है। तो यदि आप हमारे चैनल पे यदि पहली बार आए तो सबसे पहले हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। तो साथियों दूध बढ़ाने का फार्मूला हर कोई जानना चाहता है, हर कोई अपनी गाय का दूध बढ़ाना चाहता है, हर कोई अपनी भैंस का दूध बढ़ाना चाहता है। मार्केट से हजार हजार रुपए के प्रोडक्ट ला के खिलाते पशु को कि शायद इनसे मेरी गाय अच्छा दूध दे, शायद इनसे मेरी भैंस अच्छा दूध दे, लेकिन वहां पर दूध बिल्कुल नहीं बढ़ता है। दूध बढ़ता है, दो दिन तक पशु अच्छा दूध देगा, लेकिन जब आप वह दवा खिलाना बंद कर देंगे तो आपका पशु भी वह दूध ज़्यादा देना बंद कर देगा। यानी जब तक आप दवा देंगे तब तक पशु अच्छा दूध देगा, लेकिन जब आपने दवा बंद कर दी आपका पशु दूध देना ही बंद कर देगा। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में आपको दवा देने की भी जरूरत नहीं है, तो फिर हमें इसमें ऐसा क्या करना है, ऐसी कौन सी दवा देनी है?
कि जिसके कारण हमारा पशु दूध इंक्रीज करेगा, वह भी बिना दवा के, बिना किसी साइड इफेक्ट के। ऐसा कैसे पॉसिबल है? तो सर यह हमने पॉसिबल कर दिखाया है कि जो हमारे से पहले जो लोग रहते थे, यानी आपके दादा परदादा, उस समय पर कोई मार्केट में प्रोडक्ट नहीं मिलते थे, लेकिन उस समय भी पशु दूध देते थे, उस समय भी पशुओं का दूध बढ़ाया जाता था। लेकिन कैसे? ऐसी कौन सी दवा थी उन लोगों के पास जो दवा खिलाकर वह अपनी गाय भैंस के दूध मिल्क को इंक्रीज कर लेते थे? तो आइए जानते हैं उस फार्मूले के बारे में। आप लाइक बहुत कम करते हो और चैनल पर सब्सक्राइब भी नहीं करते आप, तो सब्सक्राइब भी जल्दी कर लीजिए हमारे चैनल को और लाइक भी कर लीजिए। आपको करना क्या साथियों, मैं कई पशुओं को मैंने देखा है, कई डेयरी फार्म पे मैं घुमा हूँ, बड़े बड़े फार्म पे, बड़े बड़े बफेलो फार्म पे मैं कई बार जा चुका हूँ, कई सारे पशु मालिकों से मैं मिल चुका हूँ। लेकिन मैंने एक बात हर जगह पर नोटिस की है कि लोग क्या करते हैं, अपने पशु को सुबह से चारा खिलाने लगते हैं, शाम तक चारा ही चारा खिलाते हैं। सुबह उठ के पानी पिला देते हैं, शाम को पानी पिला देते हैं, पूरा दिन पशु को चारा खिलाते हैं। तो ये क्या सही है? हमें पशु को चारा कब देना चाहिए? यदि आप केवल चारा ही चारा खिलाते हैं तो आपका पशु का दूध नहीं बढ़ेगा। चारे के साथ पशु को उस जो चारा खाया उसने, उसको हजम करने के लिए उसको पानी की जरूरत पड़ती है, और हमारे शरीर में वैसे सबसे ज़रूरी चीज़ पानी होती है। तो इसीलिए मैंने कई जगह पर देखा है पशु मालिक क्या करते हैं, पूरा दिन पशु को चारा खिलाते हैं, शाम को पानी पिला देते हैं, बस सो जाते हैं। इससे क्या होता है, उन पशुओं का सही से डाइजेस्ट वो चारा नहीं होता है, और जब सही से डाइजेशन नहीं होगा पशुओं में तो दूध कहाँ से आएगा? आपको कैसे खिलाना है पशु को चारा, ये समझ लीजिए। आपकी आधी समस्या, आपका पशु का आधा दूध यहीं से बढ़ जाएगा। आपको क्या करना है, पशु को सुबह आपने मान लीजिए पशु को छः बजे उठ के आप पशु को छः बजे से दस बजे तक आप पशु को केवल चारा खिलाएं। चारा केवल हरा नहीं खिलाना हमें, जितना आप हरा चारा खिलाते उतनी ही मात्रा में हमें पशु को सूखा चारा भी देने की जरूरत पड़ती है, ये भी ध्यान रखना हमें। अब कई लोग क्या करते हैं, पूरा दिन सूखा सूखा खिलाते रहते, फिर सोचते हैं कि मेरी भाई तो दूध नहीं दे रही। कई लोग पूरे दिन हरा चारा खिलाते हैं, फिर बोलते हैं कि यार मैं तो पूरा दिन इसको हरा चारा खिलाता हूँ लेकिन दूध ही नहीं इंक्रीज हो रहा, दूध ही नहीं बढ़ रहा है। आपको क्या करना है, जितनी मात्रा में आप सूखा चारा लेते उतनी ही मात्रा में आपको हरा चारा बराबर कॉम्बिनेशन में पशु को देना है। छः से दस बजे तक आप पशु को केवल क्या करें, केवल चारा ही खिलाएं, सूखा चारा हरा चारा, सूखा चारा दोनों करके आप उसको छः से दस बजे तक, यानी सुबह छः बजे से सुबह छः दस बजे तक हमें केवल चारा ही देना है पशु को, इसमें हमें पानी नहीं पिलाना है।
चार घंटे हमें पशु को चारा खिलाना है और चार घंटे तक हमें पशु को कुछ भी नहीं देना है। हमें चार घंटे तक पशु को केवल पानी ही पानी पिलाना है। ये रोटेशन आपको करना पड़ेगा। यदि आप ये नहीं करते हैं और यदि आप ये करते हैं तो आपको इसका इतना बड़ा फायदा होने वाला है, दूध के साथ साथ आपका फैट भी बढ़ेगा, ये गारंटी है। और दूध तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा इससे, क्योंकि जब तक आप उसका शेड्यूल नहीं जमाएंगे पशु सही से दूध दे ही नहीं पाएगा। चार घंटे तक केवल हमें खाना खिलाना है, चार घंटे तक केवल पानी पिलाना है, फिर अगले चार घंटे हमें खाना खिलाना है। ऐसे करना है हमें, यानी चार चार घंटों में इस भाग को हमें डिवाइड कर देना है। रही बात दूध की, दूध कैसे निकालना है? दूध आप सुबह शाम धोते ऐसे धोते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, जो जैसे धोना आपको धोते रहिए। अब बात आती है मेन बात कि हमें पशु को खिलाना क्या है। सुबह शाम हमें क्या खल दत बाटा वगैरह जो दे रहे हैं उसको देते रहे, हाँ देते रहिए, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, देते रहिए। लेकिन दिन में चार घंटे पानी और चार घंटे हमें खाना खिलाना है पशु को, इससे ज़्यादा हमें पशु को नहीं छेड़छाड़ करनी है। अब पशु के जब भी आप सुबह या शाम पशु को दूध निकालते हैं उस वक्त आप पशु के सामने खली रखते हैं, दाना बाटा भिगो के रखते हैं। हमें पर डे पशु को या दो से तीन चीज़ें पर डे पशु को देना जरूरी है। ये आप पर डे दीजिए, इससे आपका जो फायदा होने वाला है वह पाँच से दस दिन में आपको पशु के सामने जो दूध की बाल्टी है वह यदि भरी हुई ना मिले तो आप फिर आके कमेंट करना वास्तव में सर ये कैसे हो गया। चार घंटे खिलाना है, चार घंटे पानी पिलाना है, इसमें आपको कंटिन्यू करना है। इसके बाद पशु को बीस ग्राम पर डे पशु के खल दत में गुड़ ऐड होना चाहिए। बीस ग्राम रोज पशुओं को गुड़ देना ही देना है। बीस ग्राम पशु को पर डे नमक देना ही देना है। बीस ग्राम पर डे पशु को हिमालया बत्तीसा देना ही देना है। नो साइड इफेक्ट, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती इनसे। इन चीजों को यदि आप पर डे पशु को बीस बीस ग्राम की मात्रा में पर डे देते हैं ना, तो पाँच से दस दिन के बाद आप खुद देखेंगे कि वास्तव में मेरी भैंस, मेरी गाय पहले कैसे दूध देती थी, लेकिन अब कैसा दूध दे रही है। पहले एक लीटर दो लीटर दूध देती थी, लेकिन अब तीन से चार लीटर दूध देने लगी। ऐसा कैसे पॉसिबल हो पाया? ऐसा ऐसे पॉसिबल हो पाया कि आप दिन में इसको चार घंटे केवल पानी पिलाते, चार घंटे केवल खाना खिलाते, शाम को बीस ग्राम रोज इसको गुड़ देते, बीस ग्राम रोज आपको इसको हिमालया बत्तीसा देते, बीस ग्राम रोज आप इसको नमक देते। तो साथियों यह वह वनस्पतिक फार्मूला है, यह वह आयुर्वेदिक फार्मूला है जो हमारे दादा परदादा यूज़ करते आए और वह भी दूध बढ़ाते थे, वह भी गाय भैंस से बहुत ज़्यादा दूध लेते थे। तो साथियों आप मार्केट से कोई प्रोडक्ट करने की आपको ज़रूरत नहीं है। आप जैसे मैंने बताया, आप इस शेड्यूल को याद रखें, इस शेड्यूल के हिसाब से आप अपनी गाय भैंस को खाना पीना दें। मैंने जो बताई है आप गुड़ वगैरह का प्रयोग करिए, आपका पशु का हंड्रेड परसेंट दूध बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो साथियों हमारी जानकारी पसंद आया तो वेटनरी डॉक्टर के साथ जरूर शेयर करना, लाइक कमेंट और सब्सक्राइब भी करना। तो साथियों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।